हेलो वेलकम टू मेकेनिकल सोलूशन हिंदी शेयर और सब्सक्राइब करें चानल को आज के इस वीडियो में EGR सिस्टम क्या होता है इंजन में कहा लगा होता है और इंजन में EGR सिस्टम का क्या काम होता है वर्क होता है डिटेल में बात करेंगे टॉपिक अच्छा लगे तो वीडियो एंट तक देखिए बात करेंगे सबसे पहले EGR कंट्रोल मॉडल के बारे में तो EGR कंट्रोल मॉडल को exhaust gas recirculation भी बोलते है इसके लिए EGR जो emission control unit होता है उसके साथ में EGR सिस्टम माउंट होता है emission norms के लिए जानने के लिए वीडियो के description में लिंक दे दूँगा वहाँ से वीडियो फूल वाच कर लेना उसके बाद में जो engine का जो चवता stroke होता है exhaust stroke होता है उस time पे exhaust stroke से जो exhaust gases जो exhaust manifold जो exhaust gas निकलती है बाहर निकलती है वो harmful gases होती है उसमें क्या होता है कि pollutant होता है pollution फैला आता है वो gases उसमें क्या होता है कि जैसे carbon monoxide होता है और nitrogen oxide होता है उसके वज़े से क्या होता है कि nitrogen oxide जो gas है वो human beings के लिए ज़्यादा harmful होती है इसलिए क्या होता है कि EGR harmful gases को कम कर देता है और exhaust manifold से निकलती ही निकल रही gases को वो EGR intake manifold में return भेज देता है स्रेंड कर देता है fresh air के साथ में और fresh air के साथ में exhaust gas मिल जाती है इससे क्या होता है कि intake और exhaust manifold के center में लगा होता है जब कि जब गाड़ी idle speed में run कर रही होगी उसी time पे वो continue जब running speed पे गाड़ी चलती है तब ही क्या होता है कि वो wall open हो जाता है EGR wall open हो जाता है और उसी time पे क्या होता है कि ECM control करता है EGR wall को जो EGR control model होता है उसी में EGR में temperature sensor लगा होता है जो temperature ECM को signal send करता है और ECM वो receive करता है उसी के मुताबिक combustion इसके वज़े से exhaust gas intake combustion में और use होती है इसी के लिए exhaust gas circulate होती है combustion चेंबर इसी तरह exhaust gas recirculation वर्क करता है engine में thank you for watching वीडियो सब्सक्राइब कर देना चैनल को लाइक कर देना वीडियो को कि अगरे अगरे